नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि एनलियो टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, एनलियो टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और एनलियो टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि एनलियो टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, एनलियो एक ब्रैंड नेम है, एनलियो टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन पैंटो प्राजोल 40 mg होता है, एनलियो टैबलेट पेट में उत्पन होने वाले पेट में अलसर होने पर एनलियो टैबलेट का उप्योग किया जाता है, एनलियो टैबलेट को डॉक्तर एंटिबायोटिक दवाओं या अन्य दवाओं के साथ, दवाओं की वज़ह से होने वाले साइड इफेक्स को कम करने के लिए भी लेने की सला दे सकता है, जैसे एनलियो टैबलेट को दर्द की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है, ज्यादातर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य साइड इफेक्स में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है, इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वज़ह से ये साइ इफेक्स ना हो। इसलिए आपका डॉक्टर एनलियो टैबलेट को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा एनलियो टैबलेट का उपयोग कुछ मेडिकल कंडीशन जैसे गैस्ट्रिक अलसर, एसिड रिफलक्स और जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम को ट्रीट करने के लिए भी एनलियो टैबलेट का उपयोग किया जाता है। जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में एसिड का उत्पादन बहुत अधिक होता है. अब हम डिसकस करेंगे कि एनलियो टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं. वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में एनलियो टैबलेट की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं. लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में एनलियो टैबलेट की वज़े से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं. जैसे पेट में दर्ध होना, पेट से गैस निकलना, मुँ में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, शरीर की मासपेसियों या जोडों में दर्ध होना, चक्कर आना वददस्थ होने की समस्या हो सकती है. इसके अलावा एनलियो टैबलेट की वजह से कुछ व्यक्तियों में कप्स की समस्या भी हो सकती है. लंबे समय तक एनलियो टैबलेट का सेवन करने से यानि कई महीनों या कई सालों तक एनलियो टैबलेट को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B12, कैल्शियम, आइरन और मेगनीशियम की कमी हो सकती है. इसलिए डॉक्तर की सला के बिना एनलियो टैबलेट को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए. लंबे समय तक या दिन में कई बार एनलियो टैबलेट को लेने से ऑस्टियो पोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है. ऑस्टियो पोर का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से इनलियो टैबलेट को ले रहे हैं तो आपको कैल्शियम और विटामिन दी के सप्लिमेंट्स डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए ताकि ऑस्टियो पोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके या आपको कैल्शियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए और विटामिन दी के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए दोस्तों अगर आपको वीडियो पस को सब्सक्राइब करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे की एनलियो टैबलेट को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है आमतौर पर 12 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को डॉक्तर एनलियो 40 mg टैबलेट को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं एनलिय टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको एनलियो टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए एनलियो टैब टैबलेट मा के दूद के जरीए बच्चे तक पहुँच सकती है और दूद पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्स पैदा कर सकती है इसलिए स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए एनलियो टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है वीडियो को देखने के लिए आ आपका धन्यवाद